हेलो बच्चों, वेलकम बैक। सो, uh, बहुत जल्दी से हम लोग एक फीड एक रिवीजन कर लेते हैं इस Semiconductor Physics का। Semiconductor Physics की जो, uh, आखिरी की यूनिट है, जैसे नैनो साइंस और नैनो से जुड़ी हुई है, उसको हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, नैनो साइंस, नैनो स्केल जो होता है वो सेमीकंडक्टिंग ऑब्जेक्ट्स के केस में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक फीचर होता है कि आपके पास अगर कोई सेमीकंडक्टिंग ऑब्जेक्ट है, आपको मालूम है सेमीकंडक्टर्स ऑलरेडी इतने पावरफुल मटेरियल होते हैं जिन्होंने पूरी इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री को सपोर्ट कर रखा है। तो जब हम उन सेमीकंडक्टिंग मटेरियल्स को नैनो स्केल पर ले जाते हैं, नैनो स्केल पर शिफ्ट कर देते हैं, तो उनकी जो आप ये कह सकते हो जो पावर है, उनकी जो स्ट्रेंथ है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो आपके लिए क्या है, nano scale semiconducting objects are the backbone of modern nano electronics area, ठीक है। और कोई भी ऑब्जेक्ट अगर वो one into ten to power minus nine से, यानी एक नैनोमीटर से लेकर के हंड्रेड नैनोमीटर तक का अगर होता है, तो उसको हम नैनो साइंस या नैनो टेक्नोलॉजी में पढ़ते हैं। तो आपके पास वो और भी छोटे हैं, अगर कोई चीज़ ten to power minus ten metre में है तो ये नैनो स्केल का भी वन टेंथ हो गया। तो इस स्केल को हम एटॉमिक स्केल कहते हैं। इसमें एटम मॉलिक्यूल की स्टडी होती है, फिर उसकी स्टडी को एटॉमिक फिजिक्स वगैरह में बात करते हैं। लेकिन अगर कोई एक नैनोमीटर से लेकर के कोई ऑब्जेक्ट है सौ नैनोमीटर तक का, तो उसकी स्टडी हम नैनो साइंस या नैनो टेक्नोलॉजी कहते हैं। तो ये हम नैनो स्केल सेमीकंडक्टिंग ऑब्जेक्ट की बात कर रहे हैं। सेमीकंडक्टिंग, अ, जो होते हैं नैनो ऑब्जेक्ट्स, जो खासतौर पर जिसकी हमारी स्टडी करनी है, उसमें कुछ उनके डायमेंशन के बेसिस पर, उनकी कुछ ज्योमेट्रिकल प्रॉपर्टी के बेस पर उनका कुछ कैरेक्टराइजेशन, कुछ कैटेगरीज बनाई गई हैं। जैसे one dimensional nano semiconducting objects को नैनो वायर कह रहे हैं, two dimensional semiconducting nano objects nano sheet कह रहे हैं। वायर इसलिए, वायर का मतलब है जिसमें सिर्फ लंबाई ही लंबाई हो, उसकी चौड़ाई उसकी मोटाई निग्लिजिबल हो, तो उसमें सिर्फ लेंथ ही लेंथ है। नैनो शीट मतलब एक शीट है, शीट का मतलब क्या होता है, शीट का मतलब होता है इसमें लेंथ भी होती है ब्रेड्थ भी होती है, थिकनेस उसकी नहीं के बराबर होती है। थ्री डायमेंशनल क्या होता है, नैनो क्यूब, मतलब कुछ ऐसा है कि उसकी एरिया है, फिर एक और एरिया है, उसके बाद फिर एक और एरिया है, तो इस तरह से एक क्यूबॉइड सा या वेल जैसा, इसको भी क्वांटम वेल के रूप, रूप में भी इसको बात की जाती है। तो ये तीन है। आपकी खास तौर पे आपका जो इंटरेस्ट है सिलेबस का वो है क्वांटम डॉट में। अब जीरो डायमेंशनल इनको हम कहते हैं कि क्वांटम डॉट जो होते हैं वो D zero dimensional semiconducting object होते हैं। देखो जीरो डायमेंशन जो वर्ड है वो मैथमेटिक्स से आया है, मैथमेटिक्स में पॉपुलर वर्ड है। नॉर्मली क्या होता है मैथमेटिकली अगर हम बात करें तो जीरो मतलब, वैसे जीरो का क्या मतलब होता है, अगर आप कहो कि देयर इज़ जीरो एलिमेंट तो आप कह सकते हो there is no element. So एक सेंस में जीरो नथिंग को भी शो करता है कि देयर इज़ नथिंग।
बट एक अगर सेट के आप अब कभी आप सेट थ्योरी पढ़े हो तो कॉन्टूर जो सेट थ्योरी थी उसमें एक एम्प्टी सेट की बात होती है, मतलब जहाँ कोई एलिमेंट ना हो वो भी एक सेट कहलाता है। तो ये सब मैथमेटिकल फिलोसफीज़ हैं जहाँ से जीरो को बहुत ही एक्सटेंसिवली डिफाइन किया गया है। मैथमेटिक्स के हिसाब से जीरो डायमेंशन का मतलब होता है जिसका अपना खुद का कोई स्पेशियल एक्सटेंट ना हो। स्पेशियल मतलब होता है एक्स वाई जेड, इस तरह की कोई भी उसके साथ एसोसिएट ना कर सको। मतलब आप ये नहीं कह सकते कि इसके एक्स की लंबाई कितनी है, इसके वाई लेंथ की लंबाई कितनी है, इसकी इस जेड की लंबाई कितनी है, ये सब बहुत छोटे हैं। ये एक्स वाई जेड इतना छोटे हैं कि आप उसको नहीं मेजर कर सकते हो। तो आप कहोगे अगर एक्स वाई जेड बहुत छोटे हैं तब तो वो नहीं होगा ऑब्जेक्ट, हम कहेंगे नहीं, वो एक पॉइंट के फॉर्म में होगा। अगर पॉइंट है तो मैथमेटिक्स में पॉइंट एक ऐसा ऑब्जेक्ट होता है जो होता तो है, मतलब वो ऑब्जेक्ट की एग्जिस्टेंस तो है, लेकिन उसकी अपनी कोई डायमेंशन नहीं है, तो कोई स्पेशियल एक्सटेंट नहीं है, यानी कि एक ऑब्जेक्ट है विदाउट एनी डायमेंशन। तो मैथमेटिक्स में डायमेंशन की बहुत ही क्लियर परिभाषा है, एक्स वाई जेड को हम किसी भी यूनिट सिस्टम में माने हम नाप सकते हैं। तो जैसे पॉइंट ऑब्जेक्ट जो होते हैं उनको हम जीरो डायमेंशन ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो अगर यहाँ पर और थोड़ा प्रिसाइज होकर जाएं तो लिखा जा सकता है कि a point has no width, length और height, but still it represented a location in space. ठीक है, एक, एक बिंदु एक स्थिति को बताता है, बट खुद की अपनी कोई उसमें लंबाई चौड़ाई मोटाई नहीं होती है। जरा देखें आगे, फिर in nano physics quantum dot. अब क्वांटम, चूंकि आप नैनो स्केल की बात कर रहे हो तो नैनो का मतलब है आप मान लो एक नैनोमीटर से सौ नैनोमीटर के बीच की बात कर रहे हो, तो इतनी छोटी स्केल पर क्लासिकल फिजिक्स के रूल, मतलब वो न्यूटन की मैकेनिक्स वगैरह वो काम नहीं करती। यहाँ पर कौन सी मैकेनिक्स काम करती है? क्वांटम मैकेनिक्स यहाँ पर काम करती है। तो हम इसलिए इस डॉट को या इस पॉइंट को क्या नाम दे रहे हैं? Quantum dot. Why we are saying this a quantum dot? Because quantum mechanics is applicable at this point. तो इस तरह के ऑब्जेक्ट में जो कि बहुत ही स्मॉल साइज के होते हैं, so due to small size quantum laws are very effective in it. तो quantu Dot एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, नैनो ऑब्जेक्ट, जिसमें क्वांटम लॉज बहुत अच्छे से अप्लाई होते हैं। प्रॉपर्टीज़ ऑफ क्वांटम कन्फाइनमेंट है, जैसे एक, एक प्रॉपर्टी होती है क्वांटम कन्फाइनमेंट। क्वांटम कन्फाइनमेंट कुछ कुछ वैसा है, जब आपने क्वांटम फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी पढ़ी थी तो वहाँ आपने पढ़ा था कि कोई इलेक्ट्रॉन है किसी थ्री डायमेंशनल बॉक्स में है जो एक वन डायमेंशन मूव कर रहा है, तो उसकी जो एनर्जी होती है वो प्रोपोर्शनल हो जाती है एन स्क्वायर के। तो इस तरह के रूल के एनर्जी किसी इंटीजर पे डिपेंड कर रही है, ये सब क्वांटम कन्फाइनमेंट के ही, अ, मतलब उसके बाई प्रोडक्ट्स हैं। तो क्वांटम कन्फाइनमेंट का ये जो पूरा इशू होता है, this gives many important feature to quantum dot. तो quantu Dot चूंकि बहुत छोटा ऑब्जेक्ट है, उसमें क्वांटम मैकेनिक्स के लॉ काम करते हैं, उसमें क्वांटम कन्फाइनमेंट हो सकता है, तो वो बहुत सारे हमको नए नए फीचर वहाँ पर मिलते हैं। तो यहाँ पे देखो आगे लिखा है कि quantum confinement leads to discrete energy level. ये वही बात है कि एनर्जी जो है वो प्रोपोर्शनल होती है एन स्क्वायर के।
Discrete energy level structure, while the bulk material the energy level is continuous and gives the band structure. तो एक बहुत सीधी सी बात हमको ये पता चली, क्वांटम डॉट की जब भी आप बात करोगे तो उसके अंदर क्वांटम लॉ फॉलो होंगे, क्वांटम कन्फाइनमेंट के लॉ फॉलो होंगे, क्वांटम का लॉ के फॉलो होने की वजह से वो जो एनर्जी का डिस्क्रीट लेवल में बंटने का जो प्रॉपर्टी होता है वो वहाँ पे होगा। अगर हम नैनो लेवल के बजाय किसी बल्क ऑब्जेक्ट को देखें जो कि नॉर्मल लाइफ में हमको मिलते हैं, तो बल्क ऑब्जेक्ट में क्या होता है, ये लॉ सुपर इम्पोज कर जाते हैं, तो एनर्जी लेवल सुपर इम्पोज कर जाती हैं, एक बैंड बना देते हैं और हम बैंड स्ट्रक्चर की बात करते हैं। तो नैनो लेवल के इस क्वांटम डॉट में हम डिस्क्रीट एनर्जी लेवल की बात करते हैं कि भाई ये हमारी एनर्जी लेवल्स हैं, और जब वही बहुत सारे क्वांटम डॉट मान लो बहुत सारा कुछ मिल करके बल्क मटेरियल बना तो उसके अंदर ये एनर्जी लेवल इतने पास पास आ जाते हैं कि हम लेवल ना कह करके एक पूरे बैंड की बात करते हैं और इसी को हम वैलेंस बैंड कंडक्शन बैंड कहते हैं। तो ये एक ट्रांजिशन है जो आपको समझना है क्वांटम डॉट और नॉर्मल सेमीकंडक्टर्स में। अब देखो यहाँ पर कुछ इलस्ट्रेशन है, यहाँ पर है कि आपके पास लेफ्ट साइड में क्या है, लेफ्ट साइड में बैंड है, ये आपका बैंड है। अब ये कंडक्शन बैंड है, नीचे वाला वैलेंस बैंड है, और ये किसके लिए होता है, बल्क मटेरियल के लिए। अब बल्क क्या मतलब होता है, बल्क मतलब जैसे जिसको आप आराम से टच कर सकते हो। जैसे आप कभी सर्किट बोर्ड कोई खुला हुआ देखो तो उसके अंदर एक डायोड चिपका हुआ है, एक ट्रांजिस्टर चिपका हुआ है, एलईडी वगैरह खोल के देखो उसके अंदर छोटे सर्किट होती है, उसमें आपको छोटे छोटे डायोड वगैरह दिख जाएंगे, तो उनको आप महसूस कर सकते हो, प्लग करके निकाल सकते हो, उसको सोल्डरिंग कर सकते हो। तो बल्क है, उनके अंदर इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। लेकिन अगर हम बल्क से रिड्यूस करें, अगर उसके डायमेंशन को रिड्यूस करना शुरू करें, उस बल्क मटेरियल को तोड़ना शुरू करें, आपने थोड़ा सा डायमेंशन घटाया तो आपने देखा इस बैंड में से ये एनर्जी लेवल थोड़ा दिखना शुरू हो गया, आपने और डायमेंशन घटाया तो आपको पता चला कि एनर्जी लेवल थोड़ा और दूर दूर हो गया, आपने और डायमेंशन घटाया तो एनर्जी लेवल की डिस्टेंस बहुत बाकायदा आपको साफ साफ दिखना शुरू हो गया। तो डिस्क्रीटनेस, एनर्जी लेवल का डिस्क्रीटनेस क्वांटम लेवल की एक बहुत ही यूनिक प्रॉपर्टी होती है। फिर आप कहोगे कि अच्छा ठीक है, मान लिया, ठीक है, मैं आपकी बात से सहमत हूँ, आपने जो कहा कि एनर्जी लेवल डिस्क्रीट हो जाती है, ठीक है, एक्सेप्टेड, बट हम क्यों परेशान हो, हो जाती है तो हो जाती है एनर्जी लेवल डिस्क्रीट। अब यहाँ पर ज़रा समझो, अब इस लॉजिक को आप समझो। तो यहाँ वो क्वेश्चन मैंने लिखा है, why we need to worry if energy levels are discreted in nano object. भाई हमें क्या चिंता, हम क्यों फिक्र कर रहे हैं कि एनर्जी लेवल डिस्क्रीट हो गई तो ठीक हो गई, नहीं, क्योंकि एनर्जी लेवल के साथ हमने एक प्रॉपर्टी डिफाइन की है जिसे कहते हैं डेंसिटी ऑफ स्टेट। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। डेंसिटी ऑफ स्टेट के जितना भी डेरिवेशन आपके सिलेबस में है, यूनिट नंबर वन टू में कहीं पर भी, उनको ज़रूर कम से कम देख लेना, कम से कम उनका फॉर्मूला ज़रूर रट लेना। रट लेना इन सेंस आपको याद होना चाहिए, और उसकी लॉजिक को हम थोड़ा सा यहाँ डिस्कस कर लेते हैं ताकि अगर ऑन the spot आपको कोई आंसर करना भी हो तो आप बिल्कुल एकदम से वियर्ड ना मैं सुने कि आप कुछ भी आए बाएँ साएँ लिख रहे हैं, उस, उस लॉजिक के साथ रहो, इर्द गिर्द का भी अगर तुम उसके रहोगे तो ठीक है, वो एक अटेम्प्ट के रूप में माना जाएगा। प्रॉब्लम कहाँ हो जाती है, जब बच्चे लिखना ऐसा कुछ लिखना शुरू कर देते हैं जिसका, जिसका जड़ मूल कुछ है ही नहीं, उस सवाल से मतलब ही नहीं है। नहीं, थोड़ा सा उस सवाल के इर्द गिर्द जो टर्मिनोलॉजी यूज हुई है अगर उनको भी डिफाइन कर देते हो, you will just get some decent marks. Okay, so what was the question? Question ये था कि हमने कहा कि बल्क मटेरियल्स में क्या होता है, एनर्जी लेवल बैंड फॉर्म में होते हैं, जैसे यहाँ देख रहे हो बैंड फॉर्म में है, और नैनो लेवल पे वो डिस्क्रीट होना शुरू हो जाता है। जितना डायमेंशनलिटी कम होती जाती है उतना ही ज़्यादा वो छोट उनमें डिस्क्रीटनेस बढ़ती जाती है। तो इससे हमें चिंता करने की क्यों ज़रूरत है, क्या ये कोई बहुत बड़ी बात हो गई है? तो यहाँ पे लिखा है why we need to worry, because this property, property मतलब ये जो डिस्क्रीट हो रहा है एनर्जी लेवल का, तो this property changes the density of state of the system. क्योंकि जब किसी पर्टिकुलर सिस्टम में एनर्जी लेवल बहुत पास पास थे, बैंड स्ट्रक्चर था, आप कह रहे हो आपने ऐसा सिस्टम बना दिया जहाँ एनर्जी लेवल दूर दूर है, तो आप देख रहे हो यहाँ पर जो एनर्जी लेवल की डेंसिटी है वो क-, बदल गई। पहले उतनी ही एनर्जी रेंज में जब पास पास थे तो मान लो 100 एनर्जी लेवल्स थी, अब उतनी एनर्जी रेंज में 5 एनर्जी लेवल्स हैं। तो it is something like कि पहले एक कमरे में 100 लोग बैठे थे, अब एक कमरे में 5 लोग बैठे हैं, तो अंतर आप महसूस कर सकते हो, डेंसिटी कितनी है, सफोकेशन बहुत कम हो गया होगा। उससे कमरे के अंदर जब 5 लोग बैठे हैं तब उन 5 लोगों की जो प्रॉपर्टी होगी, और जब कमरे में 10 लोग बैठे थे तब वो जो सौ, 100 लोग बैठे थे तब उसमें जो प्रॉपर्टी थी उसमें बहुत बड़ा अंतर हो गया होगा। इस बात को आप सामान्य अपने ज्ञान से सोच सकते हो। तो ये जो डेंसिटी ऑफ स्टेट का बदलाव होता है ये इलेक्ट्रॉनिक लेवल पर, माइक्रो लेवल पर एक बहुत बड़ा बदलाव होता है और इसका बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस होता है। इसीलिए नैनो स्केल की जो ऑब्जेक्ट हैं उनकी जो प्रॉपर्टी है और जो बल्क स्टेट के ऑब्जेक्ट हैं उनकी प्रॉपर्टी में बहुत बड़ा अंतर होता है। और इसीलिए नैनो स्केल की इतनी ज़्यादा मांग है, इतनी ज़्यादा उस पर रिसर्च हो रही है, because वो बहुत ज़्यादा, बहुत ही हमारे लिए बहुत ही उसमें प्रोफाउंडनेस है, बहुत ही उसके अंदर कुछ जिग-, एक तरह से गुंजाइशें हैं जिसको हम यूज कर सकते हैं। So first of all what is density of state? Density of state मतलब number of the electronic states per unit volume और per unit energy range available for electron और अदर चार्ज कैरियर्स। तो किसी, किसी सिस्टम के अंदर अगर यूनिट रेंज में, मतलब मान लो आपने डी ई ले लिया three, zero point three electron volt, मतलब इस एनर्जी रेंज में कितनी अवेलेबिलिटी है हमारे पास। जैसे सपोज आप कहीं जाओ, आपने कहा कि भाई, आ, मेरे पास इतना रुपया है, बताओ इतने रुपए में किन किन रेस्टोरेंट में खाना मिल सकता है। तो अगर आपकी वो रेंज ज़्यादा होगी तो जाहिर सी बात है बहुत सारे रेस्टोरेंट होंगे जो आपके उस रेंज में ज़्यादा मतलब खाना ऑफर करेंगे। आपने कहा नहीं मुझे 10 रुपये में ही खाना है, तो अगर आपको 10 रुपये में ही खाना खाना है तो फिर आपके ऑप्शन बहुत कम हो जाएंगे। आपने रखा है मुझे 1000 रुपये में खाना खाना है, तो आपके पास बहुत सारे ऑप्शन होंगे। तो जैसे आप ये पैसे का रेंज घटा बढ़ा रहे हो तो आपके पास ऑप्शन बढ़ते घटते हैं, वैसे अगर एनर्जी का रेंज हम बढ़ा, बढ़ाते घटाते हैं तो हमारे पास अवेलेबल एनर्जी स्टेट भी बढ़ती घटती हैं, तो उसी को हम डेंसिटी ऑफ स्टेट कहते हैं। So density of state must be different for each dimensional nano object. जैसे जैसे डायमेंशन घटती है, जैसे 1 है, 1 से अलग होगा 2 में, 2 से अलग होगा 3 में, 3 से अलग होगा 0 में। तो डेंसिटी ऑफ स्टेट जो होता है वो डायमेंशंस के ऊपर डिपेंड करता है नैनो ऑब्जेक्ट के, और ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, क्या मतलब कि डायमेंशन के ऊपर डेंसिटी ऑफ स्टेट की डिपेंडेंसी बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है।
That suggested the behaviour of system of electronic, optical, chemical levels. मतलब इन लेवल्स के ऊपर जो optical property, chemical property, electronic property होती हैं, उनकी डिपेंडेंसी उस हिसाब से चेंज होती जाती है। अगर आपने वन डायमेंशन के लिए वहाँ डेंसिटी ऑफ स्टेट अलग है तो उसकी इलेक्ट्रॉनिक प्रॉपर्टी कुछ और होगी। आपने थ्री डायमेंशनल नैनो ऑब्जेक्ट लिया, उसकी डेंसिटी ऑफ स्टेट कुछ और है, उसका इलेक्ट्रॉनिक प्रॉपर्टी अलग तरह से बिहेव करेगा। इस पर एक सवाल आपके पास बन सकता है कि अगर आपके पास थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट है तो डेंसिटी ऑफ स्टेट और जो अवेलेबल एनर्जी है उसके बीच में ग्राफ खींचो। तो ये इस चीज़ को बहुत बार मैंने क्लास में डिस्कस भी किया है और आप इसको ध्यान रखिएगा कि थ्री डायमेंशनल ऑब्जेक्ट के लिए डेंसिटी ऑफ स्टेट का ये एक्सप्रेशन है। टू डायमेंशन ऑब्जेक्ट के लिए डेंसिटी ऑफ स्टेट का एक्सप्रेशन क्या है कि डेंसिटी ऑफ स्टेट इंडिपेंडेंट होता है एनर्जी से। एनर्जी कुछ भी रखो, जितनी एनर्जी स्टेट है उतने ही रहेंगे, वो बढ़ेंगे ना घटेंगे। लेकिन थ्री डायमेंशन में जैसे जैसे एनर्जी बढ़ती जाती है तो अवेलेबल स्टेट बढ़ते रहते हैं। तो थ्री डायमेंशन का अंडर रूट ई पे डिपेंडेंसी होना, टू डायमेंशन का ई पे डिपेंडेंसी होना ही नहीं, मतलब डेंसिटी ऑफ स्टेट जितना एनर्जी यहाँ पे था, जितना एनर्जी ये देखो, आप एनर्जी को बढ़ाते जा रहे हो पर density of state remains fix. Okay, one dimensional object में डेंसिटी ऑफ स्टेट जो होता है one upon under root E पे होता है। तो जहाँ थ्री डायमेंशन में डेंसिटी ऑफ स्टेट प्रोपोर्शनल होता है अंडर रूट ई के, वहीं वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट में ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है और टू में तो इंडिपेंडेंट होता है। जीरो डायमेंशन में थोड़ा सा अलग होता है, वहाँ पर डिराक डेल्टा फंक्शन जैसा होता है, तो एक पर्टिकुलर एनर्जी रेंज में ही डेंसिटी ऑफ स्टेट सबसे ज़्यादा होते हैं, जैसे ये दिख रहा है, और उसके इधर भी नहीं है, उससे कम भी नहीं एनर्जी पे नहीं, उससे ज़्यादा एनर्जी पे भी नहीं है। तो एक बहुत ही खास तरह का बिहेवियर है। क्यों, क्या, कैसे, इसकी फिजिक्स में हम लोग अभी नहीं जा रहे हैं, because this is just a quick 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 revision video. Okay, now how to create this, how to synthesize this quantum dot. अच्छा ठीक, क्वांटम डॉट में अपना उसका इस्तेमाल होता है, तो कैसे इसको सिंथेसाइज करते हैं। क्वांटम डॉट इसलिए भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि अभी पिछला फिजिक्स केमिस्ट्री का जो नोबेल पुरस्कार है, नोबेल अवार्ड जो है, बस लास्ट अभी ये जो लास्ट गया है इसका ही, इसमें मैसाचुसेट के एक प्रोफेसर हैं, बाउंडी करके हैं, तो प्रोफेसर बाउंडी को इस इस क्वांटम डॉट की बहुत ही यूजफुल और बहुत ही एक तरह से कह लो low cost high efficient technique को डिस्कवर करने के लिए दिया गया। तो क्वांटम डॉट पे अभी पिछला नोबेल पुरस्कार केमिस्ट्री का दिया गया है। तो उसको कैसे बनाया जाता है, तो बहुत सारे मेथड आ गए हैं। प्रोफेसर बावेंडी के काम के बाद तो बिल्कुल बूम आ गया है इस फील्ड में, बहुत अच्छे अच्छे मेथड डेवलप किए गए हैं। तो जैसे क्या होता है, क्वांटम डॉट को जरा रिवाइज अगर फिर से करें तो क्वांटम डॉट में कन्फाइनमेंट जो होता है पार्टिकल का, वो एक यूनिक प्रॉपर्टी को लीड करता है क्वांटम डॉट्स में, और this is very useful in the development of the L E Ds, light emitting diode हैं, आप सोलर सेल्स देखते हो, आप नैनो ट्रांजिस्टर्स देखते हो, तो ये सब कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट हैं जिनमें इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है, लोग कर रहे हैं। तो अब ये जो क्वांटम डॉट होते हैं इनको डेवलप करने के हमारे पास अलग अलग मटेरियल्स हैं, जैसे कैडमियम।
सेलेनाइड है, इसका इस्तेमाल करते हैं। ये सब याद कर लेना कुछ मटेरियल हैं। ऐसे ही कैडमियम टेलुराइड है, इंडियम आर्सेनाइड है, इंडियम फॉस्फाइड है, ये सब कुछ कॉमन यूज होने वाले मटेरियल हैं जिनको क्वांटम डॉट को बनाने में इस्तेमाल होता है। अब जो सिंथेसिस प्रोसेस, सिंथेसिस मतलब होता है उसको मैन्युफैक्चरिंग कह सकते हो, एक प्रोसेस होता है। तो सिंथेसिस प्रोसेस में क्या-क्या इन्वॉल्व होता है, इसमें हीट ट्रीटमेंट होता है, मतलब हमको सैंपल जो मिलता है उसको गर्म करना पड़ता है, सुखाना पड़ता है, उसको अलग-अलग टेम्परेचर पे उसको ट्रीट करना पड़ता है, just like the chemical reactions आप लोगों ने पढ़ी होंगी ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में ट्वेल्थ में। ऐसे उसमें हम सॉल्वेंट का यूज करते हैं, तो कभी इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट यूज करते हैं, हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट यूज करते हैं, हम उसमें प्रेशर को भी वेरी करते हैं। तो ये डिपेंड करता है हम किस तरह के, किस साइज के, किस तरह का, बेसिक प्रिकर्सर मटेरियल लेकर के अपने क्वांटम डॉट को बनाना शुरू कर रहे हैं, इस सब पे डिपेंड करता है। अब एक अगर मेथड की बात करी ही जाए तो एक मेथड होता है, इसको कहते हैं हाइड्रोथर्मल सिंथेसिस। तो हाइड्रोथर्मल सिंथेसिस में क्या होता है, आप देख रहे हो एक बीकर है, बीकर के अंदर हमने एक सॉल्वेंट ले रखा है, उसमें कार्बन क्वांटम डॉट यूज किए हैं। कार्बन चूँकि बहुत आराम से मिल जाने वाला मटेरियल है तो क्वांटम डॉट भी उसके हम एक मतलब लो कॉस्ट में बना सकते हैं। फिर क्या होता है, 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे 24 आवर्स में उसमें हम हाइड्रोथर्मल प्रोसेस करते हैं, वाटर के प्रेजेंस में, लिक्विड के प्रेजेंस में ये सारा होता है। फिर क्या होता है, जो नाइट्रोजन होती है एनवायरनमेंट की, हम जो उसके अंदर और एज अ कैटलिस्ट वगैरह कुछ मिलाते हैं, वो प्रोसेस हम लोग डिस्कस नहीं करें डिटेल में। तो क्या हुआ, आप देखते हो जो कार्बन नैनो डॉट्स थे वो नाइट्रोजन के साथ रिएक्ट मिल करके नाइट्रोजन कार्बन डॉट बना देते हैं। अब ये अगर हम कार्बन नाइट्रो डॉट को देखें तो इनमें खास बात क्या होती है कि इनके अंदर फ्लोरेसेंस की प्रॉपर्टी होती है, मतलब इनको अगर हम एक्सपोजर कराते हैं तो ये फिर उस लाइट को ट्रैप करके फिर से री एक्सपोज करते हैं, और इस वजह से ये बहुत से अच्छे ऑप्टिकल सेंसर्स के रूप में यूज हो सकते हैं। इवन लोग इसको ड्रग्स के रूप में भी इस्तेमाल कर रहे हैं कि वो बॉडी के अंदर जाएँ और जो हार्मफुल सेल्स हैं उन, उन पे उनको फ्लोरेसेंट प्रॉपर्टी दे दें। तो जब भी स्कैनिंग की जाएगी मरीजों की तो जो हार्मफुल सेल्स होंगे वो फ्लोरेसेंट एमिशन करेंगे और हम अपनी टोपोग्राफिकल तरीके से बहुत अच्छे तरीके से उनको डिटेक्ट कर सकते हैं। तो इसे कुछ इसके एप्लीकेशंस हैं। फिलहाल ये एक प्रोसेस है क्वांटम डॉट को बनाने का। उसके बाद फिर अगर इससे पहले इससे इसके बाद एक और प्रॉपर्टी होती है कि कौन-कौन से मेथड होते हैं, वो मैंने नोट्स आप वो मतलब वो तो अलग तरह की प्रॉपर्टी है कि कौन-कौन से मेथड होते हैं, जैसे कि हम कैसे देख सकते हैं। तो हमारे पास मटेरियल है, जैसे आपके पास आपका हो गया scanning electron microscope, scanning tunnel microscope, atomic force microscope, ये सारे माइक्रोस्कोप्स होते हैं जिनकी स्टडी, जिनकी हेल्प से हम स्टडी कर सकते हैं। तो आप वो मेथड पढ़ लीजिएगा कि किन किन मेथड से हम इन नैनो ऑब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट की स्टडी कर सकते हैं, वो मतलब उनको हम कैसे देख सकते हैं, उनको कैसे विजुलाइज कर सकते हैं, उनको कैसे एनालाइज कर सकते हैं। तो उसके बाद हमारे पास scanning tunnel microscope, scanning electron microscope, atomic force microscope, वो सब चीज़ें होती हैं, ठीक है, वो आप पढ़ लीजिएगा। इसके बाद फिर आता है बात ऑप्टिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ सेमीकंडक्टर्स की। तो ऑप्टिकल प्रॉपर्टी ऑफ सेमीकंडक्टर का मतलब ये होता है कैसे हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, या आपने ई एम डब्ल्यू लिखा है ना, तो ये इंटरेक्शन देखना है हमारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और सेमीकंडक्टर्स के बीच में। क्यों ऐसा करना चाहते हैं? क्योंकि हम लाइट एमिटिंग डायोड बनाना चाहते हैं, हम सेमीकंडक्टर लेजर बनाना चाहते हैं, हम फोटो डिटेक्टर्स बनाना चाहते हैं, और ये सारे डिवाइस इसी लाइट और मैटर मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और सेमीकंडक्टर के इंटरेक्शन पर डिपेंड करता है। अभी जो इंटरेक्शन होता है it is directly related with the energy transition of electron between the valence and conduction band. तो आपके पास वैलेंस बैंड है, आपके पास कंडक्शन बैंड है, तो कैसे इलेक्ट्रॉन एक्साइट होते हैं मटेरियल के अंदर, कैसे वो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होकर के ये सारा काम कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पर होती हैं। So the nature of the band structure is directly related with the crystal structure, atomic and molecular property. तो आप कह रहे हो कि भाई हमारे पास एक कंडक्शन बैंड है, हमारे पास एक वैलेंस बैंड है, और इसमें कैसे इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब हो रहे हैं या एमिट हो रहे हैं, इस पर डिपेंड करता है electronic property, atomic sorry optical property. तो जो बैंड होते हैं, ये बैंड कैसे बनेंगे ये खुद इस बात पर डिपेंड करते हैं कि आपका क्रिस्टल स्ट्रक्चर कैसा है, आपका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर कैसा है, उसमें इम्प्योरिटीज़ वगैरह किस तरह से हैं। और भी अगर हम डीप में उतरें तो दो तरह के प्रोसेस होते हैं। जब भी आप किसी मटेरियल के ऊपर लाइट गिराते हो तो एक तो होता है उसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिज्म। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिज्म का ये मतलब होता है कि जो एटम है, मटेरियल से मिलकर बना है एटम है, वो एटम फोटॉन को एब्जॉर्ब करते हैं और फिर ट्रांजिट कर जाते हैं, मतलब वो एक्साइट हो जाते हैं। दूसरा ये होता है कि ये जो फोटॉन वगैरह होते हैं, ये जो एटमों की चेन होती है उसको हिला देते हैं, उसको डिस्टर्ब कर देते हैं। तो इससे क्या होता है कि वाइब्रेशन शुरू हो जाता है एटॉमिक चेन में, इसको लैटिस कहते हैं, तो इसलिए इसको लैटिस मैकेनिज्म कहते हैं। अभी हमारे पास इस इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिज्म को ही डिस्कस करने का सिलेबस में हमको अधिकार मिला है, तो हम लोग उसी पर बात करते हैं। कुछ मेन इंटरेक्शन प्रोसेस क्या है, जैसे एब्जॉर्प्शन ऑफ फोटॉन। आपका मटेरियल है, उसके अंदर एटम है, उन्होंने फोटॉन को पाया और उसको एब्जॉर्ब कर लिया। तो इसको कई बार स्टिमुलेटेड, स्टिमुलेटेड मतलब होता है हमने पर्पजली उस पर फोटॉन बोला, जानबूझकर जोर लगाकर आप कह सकते हो, दबाव मतलब एक बाहरी प्रभाव, स्टिमुलेटेड का मतलब ये होता है। तो बाहरी प्रभाव से फोटॉन आए और उन्होंने वो एब्जॉर्ब हो गए, स्टिमुलेटेड एब्जॉर्प्शन या एब्जॉर्प्शन होता है। एमिशन में क्या होता है, सिस्टम आपका जो, जो एटॉमिक सिस्टम है उसमें से इलेक्ट्रो फोटॉन बाहर निकल रहे हैं, तो ये फोटॉन अगर अपने आप बाहर निकल रहे हैं तो इसको हम नेचुरल एमिशन या स्पॉन्टेनियस एमिशन कहते हैं। लेकिन अगर ये फोटॉन ज़बरदस्ती निकाले जा रहे हैं, किसी तरह का इन्फ्लुएंस करके निकाले जा रहे हैं, तो इसको हम स्टिमुलेटेड एमिशन कहेंगे। इससे अभी चुनाव चल रहे हैं, एक तो हुआ कि इससे चुनाव है और आप को, आपको लग रहा है कि भाई मुझे इस चुनाव में अपना वोट देना चाहिए, वोट कास्टिंग करनी चाहिए, मेरा खुद का दायित्व है, तो this is a very natural your response because you are a part of this democracy and you just want to participate in this process. तो आप गए घर से बाहर और, अ, वोट करके आ गए। अच्छा, इन्फ्लुएंस में क्या होता है कि, अ, जैसे पहले ज़माने में होता था, अब पता नहीं अब तो क्या स्थिति है, लोग बाकायदा बड़ी बड़ी ट्रालियाँ और बस लेकर के गाँव में जाते थे और लोगों को भर करके ले जाते थे कि भाई चलो अब वोट दो जा करके। अब लोग सोचता है कि ये आदमी हमको खिला रहा है, पिला रहा है, चाय समोसा खिला रहा है, हमको आने जाने का पूरा सहूलियत दे रहा है, तो चलो इसी को ही हम फेवर कर देते हैं। तो एक तरह से वो इन्फ्लुएंस्ड हो गए हैं ना, वो वो शायद नेचुरली ना कर पाते किसी वजहों से, दूरी की वजह जो भी है, but now they are doing it under the influence of some some effects, you can say that. तो तो इस तरह से स्टिमुलेटेड एमिशन भी होता है और स्पॉन्टेनियस एमिशन भी होता है। स्टिमुलेटेड एमिशन इसलिए से हमको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा है क्योंकि इसमें लेज़र एक्शन इससे होता है। This is very important. आपसे पूछा जाए कि भाई एब्जॉर्प्शन ये है, इनको थोड़ा डिटेल में बताओ, तो आपको क्या करना है, इस ब्लॉक, इस जो ये जो डायग्राम, बैंड डायग्राम, इसको आपको ज़रूर बनाना है। एब्जॉर्प्शन प्रोसेस में क्या होता है कि absorption of photon of energy E two minus E one created electron hole pair. देखो यहाँ पे क्या होता है, ये आपका है कंडक्शन बैंड, ये वाला जो पूरा है ये कंडक्शन बैंड है, नीचे वाला जो बना है ये पैराबोलिक, ये है valence band, electron valence band, red रंग का इलेक्ट्रॉन है, ये वैलेंस बैंड में है। आपने बाहर से एनर्जी भेजी, एनर्जी कितनी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जब यहाँ था तो उसकी एनर्जी ई वन थी, इलेक्ट्रॉन जब यहाँ जाएगा तो उसकी एनर्जी ई टू होगी। तो अगर आपने इन दोनों के डिफरेंस के बराबर फोटॉन भेजा तो एच न्यू भेजा ई जी के बराबर, ई जी क्या है, ई जी जो है, ई जी बराबर व्हाट, ई जी बराबर E two minus E one. Diagram में आपने एरो दिखा रखा है ई जी जो है ई वन ई टू का डिफरेंस है। तो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन यहाँ से ट्रांजिट करके कंडक्शन बैंड में चला जाएगा और फोटॉन एब्जॉर्ब हो जाएगा, फोटॉन की एनर्जी ही इलेक्ट्रॉन को मिल गई और इलेक्ट्रॉन चला गया। तो यहाँ पर क्या होता है कि जब इलेक्ट्रॉन जाएगा तो पीछे यहाँ क्या छोड़ जाएगा, यहाँ होल छोड़ जाएगा। आपको मालूम है सेमीकंडक्टर में जब इलेक्ट्रॉन बॉन्ड स्ट्रक्चर में से अपनी जगह छोड़ता है तो होल क्रिएट करता है, और इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुँचा ही है तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ हुआ, नीचे होल हुआ, तो इसे कहते हैं electron hole pair. So the generated electron jump to the conduction band and from the valence band. Conduction band से valence, sorry, jump to, हाँ, jump to conduction band, conduction band में को गया वैलेंस बैंड से। अच्छा, इसका इस्तेमाल कहाँ करते हैं, तो सेमीकंडक्टर डिटेक्टर्स जो होते हैं वो इसी सिद्धांत पे काम करते हैं। जैसे ये इसका एक बहुत बेसिक सर्किट डायग्राम बना है। डिटेक्टर मतलब क्या होता है, जैसे मान लो तुम जब जाते हो किसी, किसी लिफ्ट में या किसी मॉल वगैरह में, तो जैसे कांच का दरवाज़ा है, वो आप जैसे वहाँ पहुँचे तो कांच का दरवाज़ा ऑटोमेटिकली खुला, आप अंदर चले गए, बंद हो गया। तो कैसे काम कर रहा है, क्योंकि जब आप उसके सामने खड़े हुए तो आपने उनके सेंसर के बीच में आ गए, तो सेंसर पे फोटॉन नहीं गिर रहे थे, जो वहाँ इनविजिबल अल्ट्रावायलेट फोटॉन है या इंफ्रारेड फोटॉन है, तो वो दरवाज़ा खुल गया और जैसे आप वहाँ से हटे वो फोटॉन फिर से पड़ने लगे, इलेक्ट्रॉन निकलने लगे, करंट जनरेट हुई और वो आपका फिर से बंद हो गया। तो ये जो डिटेक्टर्स होते हैं, सेमीकंडक्टर डिटेक्टर, ऑप्टिकल डिटेक्टर्स या Wave detectors they are based on this absorption process. Spontaneous emission में क्या होता है, अब क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में पहुंच गया, मान लो यहाँ एनर्जी लेवल इसकी ई टू है और वो पहुंच गया। अब इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, ये लेवल में रहने वाले नहीं थे लेकिन यहाँ आ गए, तो ten to power minus eight second, ये ये हाइजेनबर्ग ने अपने प्रिंसिपल से प्रूफ किया था इस टाइम की वैल्यू को ten to power minus eight second. तो ten to power minus eight second के बाद ये इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, वापस से अपने ग्राउंड स्टेट यानी जहाँ से चले तो वहाँ आएंगे, और जितना एनर्जी उन्होंने एब्जॉर्ब किया था E two minus E one, उसको ये बाहर फेंक देंगे एज अ फोटॉन। तो फोटॉन लेकर के आए, जंप किया और फिर फोटॉन फेंक करके बाहर चले गए। तो ये पूरा प्रोसेस अपने आप चल रहा है। This is called the spontaneous emission. So electron in some excited state transit back to ground state, मतलब एक्साइटेड स्टेट मतलब कंडक्शन बैंड, ट्रांजिट मतलब वापस लौट जाते हैं वैलेंस बैंड में, और क्या करते हैं, by emission of photon of level this H nu E two minus E one, and this is the spontaneous emission. ये स्पॉन्टेनियस एमिशन है। इसका एग्जाम्पल कहाँ देखने को मिलता है, L E D, light emitting diode जो है वो इसी तरह के सिद्धांत पे काम करता है, जहाँ पर आप करंट प्रोवाइड करते हो और फोटॉन बाहर निकलते हैं। इसके बाद बारी आती है स्टिमुलेटेड एमिशन की, जिसकी कि हमारे लिए बड़ी इंपॉर्टेंस है। तो यहाँ पर देखो होता क्या, जरा मैं जस्ट आपको समझा दूँ। मान लो इलेक्ट्रॉन एक एनर्जी स्टेट ई टू में है और वो ई वन में आ सकता है, लेकिन वो आया नहीं क्योंकि उसके लिए ten to power minus eight second वाला क्राइटेरिया काम नहीं कर रहा है। अच्छा, इसके काम ना करने का मतलब है कि ये वापस आएगा तो, लेकिन वो किसी ज़्यादा समय के बाद आएगा, तो इसलिए इसको हम मेटास्टेबल स्टेट सिचुएशन कह रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, when photon of some appropriate energy this interact, अब जब इलेक्ट्रॉन नहीं आएगा तभी क्या हुआ, मान लो एक ऐसा फोटॉन आया जो कि इस एनर्जी डिफरेंस के बराबर था, मतलब जहाँ है इलेक्ट्रॉन और जहाँ जा सकता है इलेक्ट्रॉन, उन दोनों की एनर्जी के डिफरेंस के एग्जैक्ट बराबर एक फोटॉन आया। अब ये फोटॉन आया तो ये क्या करेगा, इस इंतजार करते हुए इलेक्ट्रॉन को नीचे जंप कराएगा। अब खास बात देखो यहाँ पर क्या है, फोटॉन आया, मैं जस्ट इसको साफ कर दूँ, तो जैसे हुआ क्या, मैं फिर से समझा दूँ आपको। इलेक्ट्रॉन हमारा एक है जो कि इंतज़ार कर रहा है एनर्जी स्टेट में, कि एनर्जी स्टेट ई टू में बैठे हैं, इसे एनर्जी स्टेट ई टू में बैठा हुआ है और वो सोच रहा है थोड़ी देर बाद ten to power minus three second बाद हम कूद जाएंगे अपने आप। लेकिन तभी एक फोटॉन वहाँ आता है, एक ऐसा फोटॉन जो एग्जैक्टली इस ई टू और ई वन के डिफरेंस के बराबर है। अब ये फोटॉन क्या कहता है, इस इलेक्ट्रॉन को जंप करवा देगा। खास बात यह है कि ये जो इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है ये इस फोटॉन को एब्जॉर्ब नहीं करेगा, बल्कि इस फोटॉन के एक तरह से कह सकते हो, बहुत रफ आइडिया समझ लो, इसके धक्का लग गया। धक्का लगने से क्या हुआ, ये electron E two E one में जंप कर गया और आपके पास दो फोटॉन बाहर निकल आए। एक तो जो गया जिसने धक्का दिया वही तो जा ही रहा है, और साथ ही साथ ई टू से ई वन में आने की वजह से एक और नया फोटॉन आ गया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, स्टिमुलेटेड एमिशन में जो फोटॉन तैयार नहीं थे जंप करने के लिए, ट्रांजिट करने के लिए, उनको एक अप्रोप्रिएट फ्रिक्वेंसी का फोटॉन नीचे जंप करा देता है। तो यहाँ पर लिखा है when the photon of some appropriate energy E2 H nu E2 minus E1 interacted with the electron in the excited state. It stimulate the transition of electron to the ground state. As a result, two photons are emitted with the same energy, direction and phase, and this is the fundamental process in the laser. ये आपके लेज़र का एक फंडामेंटल प्रोसेस होता है, ठीक है, ये हो गया। तो this is the stimulated emission process जो कि लेज़र के लिए ज़रूरी है। डायग्राम भी वैसा ही बना है। आगे देखिए, अच्छा इसी प्रोसेस में हम एब्जॉर्प्शन की बात कर रहे हैं तो दो तरह के एब्जॉर्प्शन भी होते हैं। एक होता है डायरेक्ट बैंड एब्जॉर्प्शन और दूसरा होता है इनडायरेक्ट बैंड एब्जॉर्प्शन, जिसको हम कई बार photon assisted, photon assisted transition भी कहते हैं। जरा समझे, इस बगल के डायग्राम में देखो, ये कंडक्शन बैंड है, ये वैलेंस बैंड है, ठीक है। एनर्जी लेवल डायग्राम में वाई एक्सिस जो होती है वो एनर्जी की होती है, एक्स एक्सिस के की होती है। के जो होता है असल में वो मोमेंटम के साथ जुड़ा हुआ टर्म होता है। तो कंसीडर करिए द टाइप ऑफ ट्रांजिशन, जब इलेक्ट्रॉन जो है वो ट्रांजिट कर रहा है from the top of the valence band. ये देखो, ये डायग्राम में आपका ये हिस्सा top of the valence band है जिसकी एनर्जी मान लो ई वन है, और वो कहाँ जाना चाह रहा है, bottom of the conduction band. Bottom of the conduction band यहाँ जाना चाह रहा है, जिसकी एनर्जी ई टू है, while have momentum value equal to K one. और इस समय अगर हम इस जगह पर, जस्ट इसको मैं साफ कर देता हूँ, अगर आप देखो तो इस जगह पर जब ये जा रहे हैं इस तरह से, तो यहाँ पर इस पर्टिकुलर पॉइंट पर मोमेंटम की वैल्यू कितनी है, के की वैल्यू कितनी है, के वन है। तो आप कहोगे कि के वन वैल्यू पर electron top of the valence band से bottom of the conduction band में जाना चाहता है। तो इस ट्रांजिशन के दौरान के नहीं चेंज होगा, के मतलब मोमेंटम, इलेक्ट्रॉन का मोमेंटम चेंज नहीं होगा, खाली उसकी एनर्जी ई वन से ई टू चेंज हो जाएगी। तो ये बहुत ही डायरेक्ट किस्म का मामला है, this is the direct transition. It is very like, it is very much like आप मान लीजिए आप 20 किलो का सामान लिए और लखनऊ से चले दिल्ली में उतरे, तो 20 किलो का सामान यहाँ भी अलाउ था, 20 किलो का सामान वहाँ भी अलाउ था, तो आपने सेम सामान के साथ आप बस जगह बदल दी। अब बस सामान की जगह पे मोमेंटम रख लो, जगह की जगह पे एनर्जी रख लो, तो आपको समझ में डायरेक्ट ट्रांजिशन। लेकिन सोचो दूसरी तरह का ट्रांजिशन, दूसरी तरह का ट्रांजिशन क्या होता है जिसमें कि एनर्जी भी चेंज होती है, मोमेंटम भी चेंज होता है। सिंपल ऐसे समझो तो ये बिल्कुल वैसा है जैसे आप यहाँ से गए, सपोज आपको यहाँ से जाना था, दुबई जाना था, सपोज आपको दुबई जाना है, तो आप यहाँ से सीधे दुबई तक नहीं गए, आप क्या हुए, यहाँ से गए दिल्ली 20 किलो सामान लेकर के, और फिर क्या हुआ दुबई में कंडीशन ये है कि आप 30 किलो सामान लेके ही जाएंगे। सपोज, सपोज आपको 30 किलो सामान दुबई लेके जाना है, 30 किलो के ऊपर नहीं अलाउ है ना उससे कम अलाउ है। अब आपके पास समस्या आ गई, आपने कहा भाई हम तो लखनऊ से 20 किलो सामान लेके चले थे, अब दुबई हमको जाना है, हम अब 10 किलो कहाँ से लाएं। तो somehow you just get some shopping, आपने कुछ शॉपिंग कर ली, आपने 10 किलो का सामान कपड़े लत्ते कहीं खरीद लिए।
ऐसा समझ लो थोड़ी देर के लिए, या, या, या फिर, अ, या फिर जो एयरलाइन वाले हैं उन्होंने आपको 10 किलो का बांट दे दिया, भैया ऐसा है ये 10 किलो का बांट लो, आप ये शर्त पूरी करो, आप वहाँ पहुँचो, वहाँ जमा करा देना, हम आपको फैसिलिटी दे रहे हैं। तो this is, this is something, आपको असिस्टेंस मिल गया ना, आप यहाँ से गए कहीं और फिर वहाँ आपको असिस्ट कर दिया गया तो जाके आप शर्तें पूरी कर सको। तो ये तो बहुत ही रफ एग्जाम्पल था, आप जस्ट सोचने के लिए आपको मैं यहाँ पे प्रॉपर तरीके से बताऊँ अगर आपको, तो यहाँ पे देखो ऐसे मटेरियल होते हैं जिनका वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड एक साथ अलाइन नहीं होते, मतलब एक ही मोमेंटम पे नहीं होते, थोड़ा ये वैलेंस बैंड है तो ये कंडक्शन बैंड, थोड़ा सा डिस्प्लेस होते हैं, आगे पीछे होते हैं। तो क्या होता है, in other type of transition the momentum value of the top of the valence band and the bottom of the conduction band is not align. तो क्या होता है, हेयर अ नॉन वर्टिकल या इनडायरेक्ट ट्रांजिशन जो होता है वो पॉसिबल होता है, और जिसकी वजह से क्यों, क्यों, क्योंकि उनका मोमेंटम सेम नहीं है भाई, इसका मोमेंटम कुछ और है। जैसे आप देखो इस डायग्राम में, इस डायग्राम में आप देखो, अगर इस डायग्राम में खास बात आप देखो, यहाँ पर आपके पास ये, ये है top of the valence band जिसका मोमेंटम है के वन, और ये है bottom of the, uh, conduction band जिसका मोमेंटम है के टू। तो के वन और के टू अलग अलग है, तो आपने लिखा के वन के टू सेम नहीं है, के वन के टू अलग अलग है। तो लिखा लिखा है, तो यहाँ लिखा है to compensate the difference in the momentum the generation of phonon of momentum Q is observe. अब क्या हुआ, अब क्या करें, मोमेंटम अलग अलग है तो मोमेंटम के टू ज़्यादा है के वन से, तो यानी कि जो इलेक्ट्रॉन ट्रांजिट किया वैलेंस बैंड के टॉप से, उसके मोमेंटम में, उसके मोमेंटम में ऐड हो जाए एक फोनॉन का मोमेंटम, और फिर वो मोमेंटम किसके बराबर हो जाए, के टू। तो के टू अगर जाना है तो पहले आप देखो यहाँ जो रेड कलर की लाइन दिख रही है, ये रेड कलर की लाइन ये शो कर रही है कि एक, एक एक्स्ट्रा फोनॉन जनरेट हुआ, और उस फोनॉन ने के वन में ऐड होकर के, तो के वन था, के वन में क्यू ऐड हुआ, के वन में आपका क्यू ऐड हुआ, Q is the momentum of the, uh, phonon, और फिर उसकी वजह से एक नया मोमेंटम के टू मिल गया। तो यहाँ पर के वन के टू बराबर नहीं है, बल्कि के वन में जब फोनॉन का मोमेंटम जुड़ता है तब के टू बराबर होता है। तो इस तरह से इस तरह के ट्रांजिशन को नाम दिया जाता है इनडायरेक्ट ट्रांजिशन या फोनॉन असिस्टेड ट्रांजिशन। तो indirect type of transition is called the phonon assisted transition. This transition completed in the step A. पहला स्टेप क्या है, first part vertical absorption take place from some initial state E1 to some final state, some, some intermediate state by absorption of photon. पहले फोटॉन एब्जॉर्ब होता है तो E1 से आप एक किसी एनर्जी स्टेट E2 तक जाते हो। फर्दर क्या होता है, एक फोनॉन एक जिसका मोमेंटम Q होता है वो ट्रांजिट कर देता है इलेक्ट्रॉन को मोमेंटम को K2 तक without change in energy. Energy में कोई चेंज नहीं होता, बस खाली मोमेंटम में K1 में स्मॉल क्यू जुड़ जाता है इस तरह से। अच्छा, जब इतना सब चल रहा है तो हम कह रहे हैं कि क्या कोई लॉ नहीं है जिसमें कि हम किसी ग्राउंड स्टेट या किसी इनिशियल स्टेट से किसी फाइनल स्टेट के बीच में प्रोबेबिलिटी निकाल पाएँ, क्योंकि क्वांटम मैकेनिक्स प्रोबेबिलिटी होती है। तो यहाँ पे लिखा है कि when we study the transition between the ground and excited state, is there any rule for the rate of transition. Rate of transition समझते हो ना, ट्रांजिशन पर यूनिट सेकंड कितना हो रहा है, इसके ऊपर हम कोई रूल है। तो ऐसा रूल है जिसको कि फर्मी गोल्डन रूल कहते हैं। एक्चुअली डिराक ने इसको डेवलप किया था, बट जस्ट इन्होंने इसको फर्मी नाम ऑनर किया एनरिको फर्मी को। तो यहाँ पे लिखा है कि there is a rule related with the transition from the single initial state to number of the final energy state call the Fermi golden rule. ऐसे मान लो ग्राउंड स्टेट है एक है, लेकिन एक्साइटेड स्टेट कई सारी हैं। अब इलेक्ट्रॉन जब ग्राउंड से एक्साइटेड में जाएगा तो पहले वाले, दूसरी वाली, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी किसी में भी जा सकता है, because energy के डिफरेंस बहुत पास पास है। जैसे आप अपने घर से निकले और घर से निकले, अब उसके बाद घर से निकलने के बाद आप जहाँ जा रहे हो, घर में आपका एक रूम था, घर में आपका एक कमरा था तो वहाँ से आप निकले, लेकिन जहाँ जा रहे हो वहाँ बहुत सारे रूम्स हैं, आप किसी भी रूम में बैठ सकते हो, कोई ऐसा नहीं है कि उनमें अलग अलग है, कोई हाँ कोई फर्स्ट फ्लोर, कोई सेकंड फ्लोर, कोई थर्ड फ्लोर, सब में बैठ सकते हो, it, it depends upon you. तो वैसे एक एक्साइटेड स्टेट, एक्साइटेड स्टेट बहुत सारे हैं, नंबर ऑफ एक्साइटेड स्टेट, और आपके पास एक ग्राउंड स्टेट है। तो अब हम प्रोबेबिलिटी निकालना चाह रहे हैं कि भाई हम यहाँ से अपने घर से गए, लेकिन हम जहाँ गए वहाँ बीस कमरे थे, उन बीस कमरों में से आठवें कमरे में बैठने की हमारी प्रोबेबिलिटी क्या है। अब उस आठवें कमरे की कुछ खासियत होगी, वहाँ एसी लगा होगा, वहाँ कूलर लगा होगा, वहाँ टीवी लगी होगी, कुछ भी हो रहा होगा, बट हम एक खास तरह की प्रोबेबिलिटी निकालना चाहते हैं from some initial state to some final state, जबकि फाइनल स्टेट की संख्या हमें कई सारी अवेलेबिलिटी है। तो ये बहुत ही यूनिक किस्म का रूल है और बहुत ही पावरफुल रूल है, इसीलिए इसको फर्मी गोल्डन रूल कहते हैं। Golden in sense, golden represented the uniqueness, the profoundness, the importance of this rule. और ये एटॉमिक ट्रांजिशन में ही आ, ये सारा कुछ होता है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर, तो the set of energy state is always represented by density of state function, ठीक है। Set of energy state is always represented by density of state function. So यहाँ पर क्या है, टोटल प्रोबेबिलिटी क्या होगा ट्रांजिशन का, टोटल प्रोबेबिलिटी जो ट्रांजिशन की इस तरह से लिखी जाती है, P is the probability, P P of the nth state है, सम इनिशियल स्टेट आई से सम इनिशियल स्टेट एन के बीच में। ये एक नोटेशन होता है, इसको ब्रैकेट नोटेशन कहते हैं। आई एक स्टेट नोटेशन है और एफ जो है वो फाइनल स्टेट का नोटेशन, एक तरफ डंडी होती है, एक तरफ ये, ये ट्रायंगुलर ब्रैकेट होता है, ट्रायंगुलर ब्रैकेट और एक तरफ डंडी होती है। स्टेट को रिप्रेजेंट करने का तरीका है। तो आपके पास इस तरह का एक रूल होता है। इसको जस्ट फार्मूला क्वांटम मैकेनिक्स का है, बहुत ज़्यादा इसमें हम लोग कुछ नहीं कर सकते, इसको ऐसे ही आप यूज कर सकते हैं। तो यहाँ अगर फाइनल स्टेट कंटिन्यूअस है तो आपको जो ये पूरा टर्म होगा जो समेशन वाला है, इसमें इंटीग्रेशन को हम लगा देते हैं। और ये क्या रिप्रेजेंट करता है, probability per final state. Rate किस पे डिपेंड करता है, strength of the coupling, initial और फाइनल स्टेट कैसे कपल्ड है आपस में, इस पर डिपेंड करता है, और कितने तरीकों से ट्रांजिशन हो सकता है इस पर डिपेंड करता है। और डिराक ने इस थ्योरी को डेवलप किया था। थोड़ा सा और अगर क्वांटम मैकेनिक्स को अप्लाई करते हो तो ये, ये आखिरी में याद कर लो, जब कुछ नहीं है तो इसको जाते जाते याद कर लो। ये जो लैम्डा है, this, this, आ, क्या कहेंगे इसको, gamma, gamma initial to final is two pi by h cross M I F initial final square rho F. अब यहाँ एम क्या है, M is a matrix element of the interaction और रो है density of final state function. ये मैं थोड़ा सा अनकंफर्टेबल हूँ, आपको बहुत मतलब डिटेल में नहीं बता, बता पा रहे हैं, बट इसको आप याद कर लीजिएगा।
अब चलते चलते एक और चीज़ है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जॉइंट डेंसिटी ऑफ स्टेट क्या होता है। तो जॉइंट डेंसिटी ऑफ स्टेट देखो भाई ऐसा होता है जैसे हमने कहा कि आ, कन, ये वैलेंस बैंड है, वैलेंस बैंड बहुत सारी एनर्जी लेवल होंगी, ये आपका कंडक्शन बैंड है, कंडक्शन बैंड में बहुत सारी एनर्जी लेवल होंगी। अब क्या होने वाला है कि मान लो आपके पास कोई इलेक्ट्रॉन है जो वैलेंस बैंड में है और जो जंप कर कंडक्शन बैंड में जाना चाहते हैं। अब आपको ये प्रोबेबिलिटी, अभी अब आपको यहाँ पर क्या है, दो चीज़ें समझनी चाहिए। अगर कोई इलेक्ट्रॉन यहाँ से शुरू करेगा और कंडक्शन बैंड में जाएगा तो पहली बात तो ये होनी चाहिए कि कंडक्शन बैंड में एक जगह खाली होनी चाहिए और वैलेंस बैंड में एक जगह भरी होनी चाहिए, ठीक है, वैलेंस बैंड में एक जगह भरी होनी चाहिए ए, और कंडक्शन बैंड में एक जगह खाली होनी चाहिए। तो जो जॉइंट डेंसिटी ऑफ स्टेट होती है वो इन सबको कैटर करती है, मतलब वो प्रोबेबिलिटी निकालती है कब, जब इनिशियल से फाइनल में ट्रांजिट हो रहा है और वहाँ पर एक अवेलेबल स्टेट है और दूसरी तरफ भी एक अवेलेबल स्टेट है। So joint density of state is important for study the transition between the energy states. This process is very important to study the optical process. तो joint density of state suggested that कि the probability of finding occupied state, मतलब कंडक्शन बैंड में occupied state in the conduction band, हाँ कंडक्ट सॉरी सॉरी वैलेंस बैंड, मतलब वैलेंस बैंड यानी यहाँ, यहाँ पे कुछ भरा हो यानी इलेक्ट्रॉन हो और empty state in the conduction band, और कंडक्शन बैंड में कुछ खाली जगह हो, तभी तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से जंप करके कंडक्शन बैंड में जाएगा। तो जॉइंट डेंसिटी ऑफ स्टेट क्या दिखाता है, the probability of finding occupied state in the valence band and empty energy state in the conduction band, so that a photon may transit one electron from valence band to conduction band. अगर जॉइंट डेंसिटी ऑफ स्टेट ज़्यादा है, इसका मतलब हायर प्रोबेबिलिटी होगी लाइट एब्जॉर्प्शन की, ठीक है, लाइट एब्जॉर्प्शन ज़्यादा होगा। अब आप देखो यहाँ पर इस पूरे फार्मूले में दिख रहा है कि एक एनर्जी स्टेट ई वन है, एक एनर्जी स्टेट ई टू है, इनका डिफरेंस एच, एच न्यू है, और वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड में अगर ट्रांजिट होना है तो आपके अब वो joint density of state calculation होगा। अगर डेरिवेशन की बात करें तो मेरा डेरिवेशन अपने आप में सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। ये एक फार्मूला होता है जो कि वॉल्यूम डेंसिटी का होता है, rho is equal to K cube by three pi square. इसका डेरिवेशन आपको बस ऐसे समझ लो, ये सिंपल सा फार्मूला है जो आपको याद कर सकते हो। I am not going to the derivation of this because this is a K space. ये के स्पेस में किया गया, मोमेंटम स्पेस में किया गया कैलकुलेशन है जो which is a little bit rigorous. So अब क्या करते हैं, अब हम एक फार्मूला पढ़े हैं इफेक्टिव मास का। तो जैसे आप देखो यहाँ पर ये ऊपर वाला जो कर्व होता है पैराबोला, ये किसको शो करता है, ये कंडक्शन बैंड का बॉटम है और ये वाला लाइन वैलेंस बैंड का बॉटम है, मतलब टॉप है। तो अगर कोई एनर्जी स्टेट उससे ऊपर है, अगर एनर्जी स्टेट जो है वो कंडक्शन बैंड के लोअर वैल्यू से ऊपर है और कोई एनर्जी स्टेट वैलेंस बैंड के टॉप वैल्यू से नीचे है, तो उसका एक्सप्रेशन हम ऐसे लिखेंगे। देखो ई वी डैश मतलब क्या होता है, ये वाला थोड़ा Top of the valence band से थोड़ा नीचे की energy level E V dash, और कंडक्शन बैंड के बॉटम से थोड़ी ऊपर की energy state E C dash, तो ये ई सी डैश है और ये ई वी है bottom top of the valence band, E C is the bottom of the conduction band. और ये टर्म आपने जोड़ दिया, ये टर्म में देखो एम स्टार है, यहाँ एम एम एच स्टार है, ये एम ई स्टार और एम एच स्टार क्या है, ये सब है effective mass of electron, effective mass of hole. तो इफेक्टिव मास का कॉन्सेप्ट यहाँ पर आ गया। अब अगर हम इन दोनों का अंतर निकालना चाहें तो अगर आपको ई सी डैश में से ई वी डैश हटाओगे तो आपको ई मिलेगा, ठीक है। तो आपको यहाँ सारी वैल्यू रख देनी है, आपने सारी वैल्यू रख दी, सिंपल अलजेब्रा है, आप सारी वैल्यू रख दोगे। वैल्यू रखोगे तो एक स्थिति ऐसी आएगी जहाँ one upon M E one upon M H star ये आएगा। इसको हम उठा के रख दें रिड्यूस मास के कॉन्सेप्ट से, one by mu. Mu is what? Mu is the reduce mass. ये एक ये मैकेनिक्स का एक बहुत सिंपल सा रूल है। अगर ऐसा कर दोगे और साथ ही साथ ई सी माइनस ई वी क्या कर दोगे, इसको कर दोगे बैंड गैप, तो आपके पास एनर्जी डिफरेंस कितना आ जाएगा, ई आ जाएगा E G plus this reduce mass के साथ है। अब आपने क्या किया, आपने थोड़ा सा वैल्यू किया, ई इसको ट्रांसफ़र कर दिया तो ई माइनस ई जी आ गया, टू म्यू से मल्टीप्लाई कर दिया टू म्यू आ गया, यहाँ बचा H square K square, K square K की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो अगर आपके पास के स्क्वायर कितना हो जाएगा, E minus E G multiply by two mu by H cross square, तो के बराबर under root this whole thing, ये आ गया अंडर रूट हो गया, के की वैल्यू आ गई। आपने वहाँ देखो क्या लिखा था, रो बराबर था K cube by three pi square. अब आप यहाँ पर के की वैल्यू उठा करके रख दोगे, जैसे के की वैल्यू रखोगे तो आप देखो ये सब आ जाएगा यहाँ पर आपके पास <clears throat> ये थ्री बाई टू, ये थ्री बाई टू है यहाँ पर, तो रो की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, ये पूरी वैल्यू थ्री बाई टू है। ज्वाइंट डेंसिटी ऑफ स्टेट जो होता है वो D rho by D E होता है, ई के साथ डिफ्रेंशिएट कर दोगे। जैसे आप इसको ई के साथ डिफ्रेंशिएट करोगे, देखो यहाँ मैंने ई के साथ डिफ्रेंशिएशन किया है, आप इसको देख लीजिएगा, डिफ्रेंशिएशन का रूल है। और जब ये सब पूरा सॉल्व करके जाओगे तो तुमको क्या मिलेगा बच्चों, ज्वाइंट डेंसिटी ऑफ स्टेट का ये पूरा एक्सप्रेशन यहाँ पर आपको मिल जाएगा। This is the expression for the joint density of state and this is very important, you just calculate कर सकते हो, आपको ये सब समझ में आ सकता है, मतलब आ जाएगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आगे बढ़ते हैं, मेजरमेंट टेक्निक्स क्या है। देखो जब आप सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में जा रहे हो तो आपको माइक्रोचिप बनानी है। अब माइक्रोचिप के लिए क्या करना होता है, माइक्रो सर्किट के लिए आपको एक वेफर मिलेगा, एक चिप मिलेगी। अब सबसे पहले ये जानो कि उस चिप की खुद की रजिस्टिविटी कितनी है, उसे खुद की कंडक्टिविटी कैसी है, आप कैसे निकालें इसको। तो इसको कंडक्टिविटी ऑफ मटेरियल निकालने के लिए हमारे पास टू Probe मेथड थे, फोर Probe मेथड है और एक वन डे पावर मेथड है जो कि फोर Probe का मॉडिफाइड फॉर्म है। आपसे पूछ रहे हैं मान लो फोर Probe मेथड क्या होता है। फोर Probe मेथड में क्या होता है, जैसे आपके पास एक सैंपल है, तो आपके पास एक सैंपल है तो सैंपल में आप क्या करोगे, उस सैंपल में आपने चार Probe लगा दिए। Probe क्या समझ लो बारीक सी सुइयाँ होती हैं स्टील की बनी हुई नॉर्मली, इन सुइयों को आपने लगा दिया और इनके बीच की डिस्टेंस बराबर रख ली, मतलब ये डिस्टेंस भी एस कर दिया, ये डिस्टेंस भी एस कर दिया, ये डिस्टेंस भी एस कर दिया। मान लो थोड़ा और टेक्निकल जाओगे तो मान लो पहले और दूसरे के बीच में एस वन है, दूसरे और चौथे के बीच में एस टू है, ऐसे ही पहले और तीसरे के बीच में एस थ्री है और तीसरे और चौथे के बीच में एस फोर है, आप ऐसा भी ले सकते हो।
अब अगर और प्रिसाइसली जाओगे तो अगर हम वो सेमी इनफाइनाइट सीट ले रहे हैं, सेमी इनफाइनाइट सीट होने का मतलब है कि आ, बड़ी सीट है, इसका मतलब डायमेंशन बड़ा है, आपने पिन जहाँ लगाई उसकी तुलना में डायमेंशन बड़ा है, तो इनफाइनाइट तो नहीं बट सेमी इनफाइनाइट है, एक थ्री डायमेंशनल मटेरियल है। तो वहाँ चार इलेक्ट्रोड इक्वली स्पेस हम लगाएंगे और उस स्ट्रेट लाइन में सब एक ही लाइन में लगाएंगे उनको, और रजिस्टिविटी की वैल्यू क्या होगी, रजिस्टिविटी थ्री डायमेंशन में होगी two pi S V by I. तो वी क्या होता है, अगर बीच की नंबर टू और नंबर थ्री की जो निडल हैं, Probe है, उनके बीच में पोटेंशियल निकालेंगे और नंबर वन और नंबर फोर के Probe के बीच में हम करंट को फ्लो कराएंगे। तो इस तरह से हमारे पास एस निकल आएगा, ये वी निकल आएगा, आई निकल आएगा। एस की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पर एस वन और एस फोर की वैल्यू एस है और एस टू और एस थ्री की वैल्यू टू एस है। ये तभी हो सकता है जब सभी Probe बराबर दूरी पर रखे गए हो। तो यहाँ लिखा है here current is flowing via outer point of the probe and voltage determined across two inner probes, अंदर के दो प्रोबों में होता है। अच्छा, ये भी बात है कि अगर हमारे पास टू डायमेंशनल शीट है तो, तो टू डायमेंशनल शीट में आपके पास जो शीट होगी उसकी थिकनेस की मसला आ जाएगा, तो थिकनेस को आप यहाँ टी लिख दो, लॉग टू हो जाएगा, we by आई होगा। तो जहाँ पहले टू पाई एस था थ्री डायमेंशन में, वहाँ पर pi T by log two हो जाएगा टू डायमेंशन शीट में, इस तरह से। तो क्या ये तो मत, मतलब परफेक्ट मेथड है? नहीं, परफेक्ट मेथड नहीं है। एक्चुअल में हम ऐसा नहीं होता कि हमारे पास जो शीट होती है वो इनफाइनाइट, सेमी इनफाइनाइट होती है, उनकी कुछ चौड़ाई मोटाई ये सब होती है। तो अगर चौड़ाई मोटाई होती है तो आपने जहाँ वो two pi S V by I या pi T by log two कर रहे थे, उनकी जगह पे कुछ और भी यूज करना पड़ेगा, कुछ ऐसे टर्म यूज करने पड़ेंगे जो कि उस, उस ज्योमेट्री को रिप्रेजेंट करें कि आपकी, आपके जो वो ले रहे हो ऑब्जेक्ट्स की ज्योमेट्री कैसी है। तो इसलिए फिर एक करेक्शन फैक्टर इंट्रोड्यूस किया गया। करेक्शन फैक्टर होता है, इसमें एफ वन होता है, एफ टू होता है, एफ थ्री होता है। जैसे एफ वन है फाइनाइट थिकनेस को शो करने वाला, सैंपल के एज को शो करने वाला, लेटरल विड्थ को शो करने वाला, इन सारे चीज़ों को शो करता हुआ फैक्टर जो है वो एफ है। तो अब एफ को भी हमको शामिल करना पड़ेगा क्योंकि ये सैंपल की ज्योमेट्री शो करेगा। धीरे धीरे क्या हुआ, फोर Probe में ये एफ का कैलकुलेशन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता चला गया। फिर फोर Probe भी एक ऐसा मेथड हो गया जो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड हो गया। फिर आते हैं कि इंजीनियर है वॉन्डे पाव, वॉन्डे पाव आते हैं, वो कहते हैं कि भाई ऐसा है फोर Probe को हम थोड़ा और अच्छे से सेट कर सकते हैं और सेट करके हम आपको एक नया मेथड बताते हैं। तो वॉन्डे पाव मेथड है जिसको कि शॉर्ट फॉर्म में वी डी पी मेथड भी कहा जाता है। तो अब उन्होंने कहा कि इस मेथड को अगर आपको अप्लाई करना है तो किसी भी आर्बिट्री शेप का सैंपल ले लो, उस पर आप अप्लाई कर सकते हो। तो वी डी पी मेथड की पावरफुल क्या है, वो किसी भी आर्बिट्री शेप पे अप्लाई हो सकती है। लेकिन इस मेथड को अप्लाई करने से पहले कुछ शर्तें होती हैं, जैसे कॉन्टेक्ट्स जो होंगे वो सरकमफेरेंस पे होंगे, दूसरा कॉन्टेक्ट्स जो होंगे वो बहुत ही स्मॉल होंगे, तीसरा सैंपल जो है यूनिफॉर्म थिकनेस का होना चाहिए, चौथा सैंपल सिंपली कनेक्टेड होना चाहिए, मतलब सैंपल अगर आप लिया है तो बीच में उसमें छेद नहीं होने चाहिए, इसमें कनेक्शन लगातार होगा तो सारा कंटिन्यूअस होगा। जैसे रोटी है, जैसे रोटी बनाते हो तो रोटी जब बेलते हो तो पूरी एक समान बनती है ना, उसमें कोई छेद नहीं रखते हो। अगर छेद होगा तो मल्टीपल कनेक्टेड हो जाएगा, छेद नहीं है तो सिंपल कनेक्टेड है।
तो इस तरह से आपके पास अगर ये सैंपल है तो आपने यहाँ पर देखो पॉइंट एक लिया, पॉइंट दो लिया, पॉइंट तीन लिया, पॉइंट चार लिया, ये सारे पॉइंट आपने लिए और इन पॉइंटों को आपने पेरिफेरल पर रखा, सरकमफेरेंस पर रखा, इन पे आपने कनेक्शन ले लिए। अब आप करंट को वन और टू के बीच में नापो, वोल्टेज को फोर और थ्री के बीच में नापो, या करंट को वन और फोर के बीच में नापो, वोल्टेज को टू और थ्री के बीच में नापो। इस तरह से आप वैरायटीज़ इसमें कर सकते हो और वो सारी चीज़ें हम लोगों ने क्लास में डिस्कस की हैं, तो वहाँ से आप बिल्कुल इसको रेफ़र कर सकते हैं वॉन डर पावर मेथड, और फिर कैसे वॉन डर पावर मेथड से हम हॉल कोफिशिएंट को कैलकुलेट कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको मिल जाएंगी। So this is something which is जो कि आप रिवाइज़ कर सकते हो और इससे आपको बहुत ही फ़ायदा होगा, आपके अंडरस्टैंडिंग में आपको बहुत बढ़ोतरी होगी। चलिए फिर have a nice day, take care, bye bye.